कहाँ बात कर रही थी, कहाँ पहुँच गई। और आप सब लोग भी ना, मुझे इतनी खुशी है ना कि इवेंचुअली मेरे व्लॉग्स पर लाइक माइंडेड, फनी, विटी और बहुत अच्छे प्यारे सच्चे लोग जुड़ने लगे हैं। तो उनमें से एक ब्यूटीफुल सोल ने लिखा कि ये प्रेगनेंसी है या मैडम को कोई भूत चिपट गया है जो मैडम ऐसी उल्टे सीधे हरकतें कर रही है, आज लो, आज हाई, आज एक्साइटेड, आज आंसू, ये क्या चक्कर चल रहा है। तो मैं यही सोच रही थी कि ये मूड स्विंग्स कैसे, और वो भी ऐसे मूड स्विंग्स कि जनाब जब भी ज़रा ध्यान देते हैं तो मैडम की एनर्जी तो इतनी स्काई हाई हो जाती है, जनाब काम पर चले जाते हैं तो मैडम को भवन में चली जाती है, उनकी एनर्जी लो हो जाती है। लेकिन जनाब तो पहले भी कह चुके हैं कि मैडम तो हमेशा ही ऐसी मूडी रहती थी, तो कोई नया नहीं है ये। आपको याद है एक व्लॉग में क्या कहा था जनाब ने, मैडम के मूड स्विंग्स हो रहे हैं आजकल, मैं उनको बर्दाश्त करता हूँ एक अच्छे पति होने के नाते, क्योंकि प्रेगनेंसी में मैं उनको और तो कुछ सपोर्ट नहीं कर सकता सिवाय उनको बर्दाश्त करने के। और ये भी कह दिया लगे हाथ जनाब ने कि मैडम के तो पहले भी ऐसे मूड स्विंग्स होते हैं, तो this is right, madam के तो मूड स्विंग्स पहले भी होते थे, अब भी होते हैं, तो इसको सिर्फ प्रेगनेंसी के मूड स्विंग्स नहीं कहा जा सकता। दरअसल मैडम सफ़र कर रही हैं इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स से। उनका जो ये छोटा सा बालमा है ना यंग, उनको हमेशा डर लगा रहता है कि उनका मियाँ उनके हाथ से निकल जाएगा, क्योंकि वो ध्यान तो ज़्यादा देता नहीं है, तो वो जो मौका होती है इसी प्लानिंग में गुजार देती है कि किस तरह इस मौके से ज़्यादा से ज़्यादा शोएब जनाब का अटेंशन लिया जाए, है ना। और दूसरा ये कि जब इंसान का अंतस्थल, जो उसका दिल और ज़मीर होता है, जब उसको पता होता है कि वो कितने सारे गिल्ट कॉन्शियस के साथ जी रहा है, तो मूड स्विंग्स तो होंगे ना। कन्वर्ट होके एक मुस्लिम परिवार में आकर उनकी बहुत प्यारी बहू बनने का नाटक करती है, अनकॉन्शियसली ही सही लेकिन रहता ज़रूर है। So that is the reason of her unstable mood swings. हर वक्त वो किसी ना किसी प्लानिंग में रहती हैं, उनके चेहरे से पता चलता है कि मैडम ये कैश करना चाहती हैं, ये मूड स्विंग्स कह के, ये कॉम्प्लिकेटेड प्रेगनेंसी कह के सब कैश करना चाहती हैं। और अपने बुद्धू फॉलोअर्स, हम्म, मैं आपके बारे में कह रही हूँ, जो भी थोड़ी देर में आके मेरे ब्लॉग के नीचे बोलेंगे तुम्हें क्या मतलब है, उसको प्रेगनेंसी एंजॉय करने दो। प्रेगनेंसी एंजॉय करनी है ना तो प्राइवेटली एंजॉय करते हैं इंसान। इतना पवित्र टाइम होता है एक औरत का, वो सड़क पर आ आकर अपनी ज़िंदगी, अपना बेडरूम शेयर करती है। ये बहुत ही प्रेशियस टाइम होता है। तो ये मैडम को जाके कहें कि आप अपनी प्रेगनेंसी कैश ना करें तो हमें भी कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ पर आकर बातें करने की, पंचायत लगाने की। हाँ, तो अगर ये अपनी प्रेगनेंसी को प्राइवेटली एंजॉय करना सीख लेंगी तो हमें भी कोई ज़रूरत नहीं है कि हम यहाँ पर आकर उन्हें होश दिलवाएं। ये मैडम का जो मूड स्विंग्स हो रहे हैं ना, ये उसके गिल्ट ट्रिप है। ये गिल्ट ट्रिप इसलिए है क्योंकि उसे पता है कि जो उसकी फेकनेस है ना, वो लोग देख रहे हैं और पहचान रहे हैं। सब लोग जान चुके हैं इनकी हकीकत इब्राहिम फैमिली की, और ख़ासकर dipikakakar के जो ड्रामे हैं ना, वो सब लोगों को समझ आने लगे। इस वजह से वो सेल्फ कॉन्शियस हो रखी है। ये है उसका इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स, जिसकी वजह से वो हर तरह से कैश करना चाहती है, चाहे कॉम्प्लिकेटेड प्रेगनेंसी कह के, चाहे मूड स्विंग्स कह के। लेकिन मैडम हम इतने बुद्धू नहीं हैं, हम इतने बेवकूफ़ नहीं हैं, और आप फिक्र ना करें, मैं आपको यहाँ पर आ आकर डिकोड करती रहूँगी, और जिन्हें नहीं समझ आता उनको समझाने के लिए बैठे हैं ना हम। Don't worry madam, cringe level जितना ऊपर हमारे व्लॉग्स उतने ज़्यादा, ठीक है। ऑन अ सीरियस नोट, ये मैडम का जो बिहेवियर है ना, वो हमेशा से थोड़ा, you know what I mean, जिस तरह से तालियां मारकर बात करती हैं वो, जिस तरह से वो आ, अपने शौहर के सामने, अपने जनाब के सामने, हम्म, आप ऐसे मत करो, हम्म, आपका सोने का दिल कर रहे हैं ना, आपको आराम करें, आप सोएं, प्लीज़ सोएं आप, जो इस तरह बच्ची बनती है उसके सामने, ये भी उसका एक अनस्टेबल साइड शो करता है। तो ये जो उनकी हरकत है ना मैडम की, ताली मार कर हंसना, ताली मारकर बात करना, उनका जो बॉडी का लैंग्वेज है, उनका जो अपनी मियाँ से इस तरह चिपक चिपक कर इनसिक्योरिटी कॉम्प्लेक्स दिखाना, तारीफ़ सुनने की कोशिश करना, उनको प्यार जताना कि मैं कितना ख्याल रखती हूँ आपको, जो कि वो पीछे भी कर सकते हैं कैमरे के, ये सब करना उनकी अनस्टेबल मेंटल हेल्थ को दर्शाता है। तो प्रेगनेंसी का कुछ लेना देना नहीं है। मैडम पहले भी क्रिंजी थी, अब भी क्रिंजी है, बदकिस्मती से शायद हमेशा ही क्रिंजी रहेंगी। बैठी बैठी थक गई हूँ, मेरा कभी कभी दिल करता है मैं घूम घूम के व्लॉग बना, लेकिन मेरे पास नहीं है ना कोई वीडियो बनाने वाला, मेरे पास नहीं है कोई कैमरा होल्ड करके मेरी वीडियो बनाने वाला। दो छोटे बॉयज़ हैं, लेकिन मैं नहीं चाहती कि वो इन चीज़ों में पड़े, तो इसलिए मैं किसी को भी नहीं कह सकती, तो रख कर टेबल पे बनाना पड़ता है। हेल्प करे मेरी, चले उठाए कैमरा, तब मैं सारे घर में घूम घूम के व्लॉग बनाऊंगी और आपको ज़रा भी बोरियत नहीं होगी कि आशी एक जगह बैठ के व्लॉग बनाती है। लेकिन फिलहाल बर्दाश्त कर लीजिए। तो और जो एक सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो है मैडम का ब्रेकफास्ट। दुनिया इधर की उधर हो जाए भाई, मैडम का ब्रेकफास्ट बहुत ज़रूरी है उनको बताना, वो नहीं बताएंगे तो हमारा ब्रेकफास्ट कैसे हजम होगा। तो मैडम पीती है रोज़ एक कप चाय, जो उनके baby को बर्दाश्त करनी पड़ती है, एडजस्ट करनी पड़ता है। बॉयल्ड एग्स, मुनक्का भीगा हुआ, भीगे हुए बादाम, और पीछे बैकग्राउंड में घूमते हुए धर्म दादा। उनके ड्राइवर हैं या बटलर हैं या कुक है, ये क्या है, या ऑल इन वन है? क्या घर पे ही रहते हैं, मियाँ चाहे घर पे ना हो, धर्मदा और और सब तो मैडम के आगे पीछे उनकी हाजिरी बजाने के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं। हम्म तो जो ये ब्रेकफास्ट की बात है जो मैडम दिखाती है, ज्वार की हेल्थी रोटी। मैं सुबह ज्वार की हेल्थी रोटी खाती हूँ। मैडम आपसे एक रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ के कि प्लीज़ आप वीडियो बनाने से पहले, व्लॉग बनाने से पहले, सुबह ब्रेकफास्ट करने से पहले अच्छी तरह मुंह धो लीजिए। हमारी चाय निकल आती है बाहर, हमारा ब्रेकफास्ट जो भी खाया होता है ना वो यहाँ तक आ जाता है। मुंह तो धो लिया कीजिए, कैमरे के आगे अपने आंखों को ऐसे ऐसे करना, इतना हम सॉरी टू से बासा चेहरा लेके आना मैडम शोभा नहीं देता। कुछ तो सोशल मीडिया की डिग्निटी का ख्याल रखिए। आप एक नारी हैं, आप एक स्त्री हैं, और अपने पर्सनल स्पेस को शेयर कर रही हैं, बेच रही हैं, माना थोड़ी तो डिग्निटी रखें। सुबह उठते ही बिना मुंह धोए व्लॉग बनाने लग जाती हैं। क्रिंज का लेवल इतना भी ऊपर ना चढ़ाए कि लोगों को उबकाई आने लगे। तो हाँ मैडम सुबह तो ज्वार की रोटियां ज़रूर खाती हैं, लेकिन उसके बाद निकल जाती हैं चाट पकौड़ी खाने। आज ये खाने का दिल कर रहा है, बाहर जाके वो खाने का दिल कर रहा है। ये कौन सा लॉजिक है? प्रेगनेंसी में हेल्थी खाना है और जंक भी खाना है। पहले तो मैडम सिर्फ जंक खाती थी, तो अब ऐड कर दिया है हेल्थी प्लस जंक, तो वो अब डबल खा रही हैं। मैडम का जो ये मोटापा है ना, वो प्रेगनेंसी का बिल्कुल नहीं है, वो उनके भुक्कड़पने का baby है, वो भुक्कड़पने का नतीजा है। जो ये बम्प है, फूड बम्प है, क्योंकि फोर्थ मंथ तक भी <laughs> बम्प नहीं आता। मैडम जो इतना पेट निकाल के चल रही है, चाहे ट्विंस हो, चाहे ट्रिपलेट्स हो, चाहे चार हो, चाहे ओके इससे ज़्यादा नहीं बोलूँगी, <laughs> इतना पेट फोर मंथ में नहीं निकलता। इतना पेट कम से कम फिफ्थ मंथ के बाद निकलता है। हाँ, बॉडी हो सकती है, अनाटॉमी अलग नहीं हो सकती, जो प्रकृति का नियम है वो अलग नहीं हो सकता। चार मंथ में इतना बड़ा पेट किसी का नहीं होता। ये मैडम के बुढ़ौती की एक्साइटमेंट है कि बुढ़ौती में प्रेग्नेंट हुई है तो नखरे दिखा रही हैं। मैं इस इंसान के बारे में इसलिए कह पाती हूँ क्योंकि उनकी खुद की हरकतें इतनी ओछी हैं, क्योंकि उनका खुद का बिहेवियर इतना बचकाना है, जो खुद ही अपना मजाक उड़वाने को सारा सामान लेके सड़क पे आ जाए तो खरीदार तो इकट्ठे हो जाएंगे ना, तो हमें तो बात करने का हक बनता है। मैं अपनी दोनों प्रेगनेंसीज़ के दौरान यहाँ विदेश में, जहाँ पे काम वाले लोग नहीं मिलते हैं, जहाँ पे मैं ड्राइव करके ऑफिस जाती थी, सारा दिन ऑफिस में रहती थी, ऑफिस से वापस आती थी, घर संभालना, और सेकंड प्रेगनेंसी में तो 18 महीने का पहला baby संभालना भी, कुकिंग, क्लीनिंग, शॉपिंग करना, घर के खाने पीने का सामान खरीदना, उठाना, चलना फिरना, सब कुछ, सब कुछ किया है पहले महीने से लेकर आखिरी नौवें महीने तक। इनफैक्ट मैंने दूसरी प्रेगनेंसी में तो ऑफिस से आते आते मुझे डिलीवरी पेन शुरू हुई थी, मेरा वाटर ब्रेक हुआ था, चल कर आ रही थी मैं ऑफिस से और ज़्यादा से ज़्यादा चल रही थी। मेरी मदर ने हमेशा यही कहा, प्रेग्नेंट हो, बीमार नहीं हो, बल्कि कुदरत ने आपको और ज़्यादा स्ट्रांग बनने का मौका दिया है, उतना ही ज़्यादा आपका शरीर आपका साथ देगा, उतनी ही ज़्यादा प्रेगनेंसी अच्छी और सफल तरीके से गुजरेगी, उतनी ही डिलीवरी इजी होगी। तो मेरी दोनों नॉर्मल डिलीवरीज हुई थी, जबकि मुझे जेस्टेशनल डायबिटीज़ भी हो गई थी और मैं इंसुलिन के इंजेक्शन्स भी ले रही थी। लेकिन क्योंकि मैं इतना चल रही थी, इतना आखिरी वक्त तक काम कर रही थी, ऑफिस से लिटरली काम से आते आते ही मैं डिलीवरी के लिए चली गई थी, तो इस वजह से मेरी दोनों डिलीवरीज एकदम नॉर्मल हुई। जबकि उनको खतरा था कि शायद उन्हें सिजेरियन करना पड़े या फिर इंड्यूस करना पड़े, क्योंकि जब आपको जेस्टेशनल डायबिटीज़ होती है तो बेबीज़ ग्रो ज़्यादा बड़े हो जाते हैं। लेकिन क्योंकि मैंने अपने शरीर को लेकिन क्योंकि क्योंकि मैंने अपने शरीर क्योंकि मैंने अपने शरीर को लेज़ी नहीं बनाया, उनको ज़्यादा आराम नहीं दिया, वक्त पर आराम किया, काम किया, तो इस वजह से दोनों बेबीज़ मेरे टाइम पर हुए, एकदम नॉर्मल डिलीवरीज हुई। मैं जो मदर्स टू बी है या जो आने वाले वक्त में मदर्स बनेंगी या अभी प्रेग्नेंट है, मैं उनके लिए व्लॉग बनाऊंगी, एक सेपरेट अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगी। मेरी एक्सपीरियंस, मेरी कहानी बहुत बड़ी है और उससे बहुत फ़ायदा होगा आप सब लोगों को, और मैं चाहूँगी कि मैं शेयर करूँ उन सब प्यारी प्यारी बच्चियों से जो कि आने वाले वक्त में माँ बनने वाली है या माँ बनने के लिए जो आज स्ट्रगल कर रही है। तो मैं ज़रूर व्लॉग बनाऊँगी अपनी प्रेगनेंसी के एक्सपीरियंसेस और आपको सब टिप्स बताऊंगी जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारी मैं लूँगी अपने कंधों पर। तो मेरा ये बताने का मकसद क्या है? मेरे बताने का मकसद ये है कि ये सब इनके नखरे हैं। ये जो सोशल influencer है ना सोशल मीडिया पर, खासकर ये dipikakakar जो कि हर तरह से गलत मैसेज दे रही है समाज को, हमारी लड़कियों को, चाहे वो लड़कियां हिंदू हों या मुस्लिम हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैसेज गलत जा रहा है, उनको समझ नहीं आ रहा। बेटियां बेटियां होती हैं, चाहे वो हिंदू बाप हो, चाहे मुसलमान बाप हो, चाहे सिख हो, कोई हो। हमारा जो आने वाला समाज है उसको अच्छी और मजबूत और खुले विचारों की जेन्युइन बेटियां चाहिए। और ये dipikakakar तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं कर रही है, वो गलत मैसेज डाल रही है समाज में और हम उसके लिए खड़े होंगे और जब भी ऐसी हरकत करेगी हम आके उसको डिकोड करेंगे, राइट। तो ये मैडम जो भी कर रही हैं ये सही नहीं कर रही हैं। प्रेगनेंसी में आप सब कुछ कर सकते हैं, थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है, लेकिन ज़िंदगी नहीं रुकती। और जितना आप खाली रहेंगे ना, खाली दिमाग शैतान का घर होता है, तो आपको मूड स्विंग्स तो होंगे फिर, और मूड स्विंग्स नहीं होंगे तो जनाब कैसे ध्यान देंगे। हम्म। और मैडम क्या फरमा रही थी किचन में खड़ी होके कि I can not wait for that phase जबकि मुझे क्रेविंग्स होंगी, फूड क्रेविंग्स, और मैं जनाब को रातों को उठाकर भगाऊंगी कि मुझे मिर्ची के साथ मीठा खाना है या मीठे लड्डू के साथ मुझे ये खाना है। मैडम मुझे लगता है आपने रिसर्च कर लिया है कि कौन-कौन से कॉम्बिनेशन आप प्रिटेंड कर सकते हैं कि आपको क्रेविंग हो रही है, ताकि पूरा अटेंशन मिल जाए जनाब से भी और व्लॉग भी तैयार हो जाए दो तीन। हम्म, तो मैडम मैं आपको बता दूं कि हम जानते हैं ये प्रेगनेंसी इतनी मैटर नहीं करती आपको जितना इस प्रेगनेंसी के साथ जुड़ा हुआ अटेंशन का ड्रामा। ये जो फिल्मीपन आपने अपनी प्रेगनेंसी का जोड़ लिया है ना, सारी फिल्में देख डाली हैं कि उसमें प्रेग्नेंट औरतें कैसी कैसी हरकतें करती हैं, कैसे कैसे अपनी मियाँ को भगाती हैं, तो आपका ध्यान तो इसी रिसर्च में लगा हुआ है। तो हमें तो एक बात का यकीन है कि आपको प्रेगनेंसी क्रेविंग चाहे हो ना हो, आपने तो प्लान कर लिया है ड्रामा। जनाब को उठाएंगे आधी रात को, हम्म, शोएब <laughs> बेबी गोलगप्पे मांग रहा है चॉकलेट सॉस के साथ। <laughs> ऐसी हरकतों की उम्मीद मैडम आपसे ही की जा सकती है। कोई आध्यात्म की तरफ ध्यान नहीं। चलो इस्लाम कबूल कर लिया है, कभी नमाज ही पढ़ लिया करें। रोमन लैंग्वेज में मिल जाती है ना नमाज, या सिर्फ खाना खाते हुए कैमरा मुंह रख के हाँ, बिस्मिल्लाह इतने में बन जाते हैं उल्लू लोग, वैसे बन ही रहे हैं। जो आके आपकी वकालत करने लग जाते हैं उनको इतना समझ नहीं आता कि जो ईश्वर के साथ आपका रिश्ता होता है वो बहुत पर्सनल होता है। प्राइवेट ज़िंदगी में उस पर अमल करते हैं। आपका रिश्ता उतना ही पायस होता है जितना कि एक शादीशुदा लेडी का बेडरूम। लेकिन आपने तो अपनी ज़िंदगी में कुछ भी प्राइवेट नहीं रखा। कभी आपको एक किताब पढ़ते नहीं देखा, कभी अच्छे गीत, अच्छी कहानियाँ या ऐसा कुछ भी अच्छा क्रिएटिव जो कि आपकी आत्मा को नरिश करे नहीं देखा। सिर्फ चेहरे पर पोत लेने से मेकअप या चेहरे पर लगा लेने से तरह तरह के फेस पैक, उससे आपकी रूह को कैसे ताजगी मिलेगी, उसके आपके बच्चे की कैसे नींव पड़ेगी, उससे आपके बच्चे की सोच कैसे बनेगी? क्या आपने कभी इस बारे में सोचा है? उन बच्चियों पर ही असर पड़ेगा कि प्रेगनेंसी के दौरान एक माँ को अपने जहन को नरिश करना पड़ता है एज मच एज बॉडी। अच्छी अच्छी किताबें पढ़िए, अच्छे अच्छे गीत सुनिए। जो संगीत होता है वो आपके रूह तक पहुंचता है और आपको शांत करता है, आपके मूड स्विंग्स नहीं होते। लेकिन मैडम को तो इन सब चीज़ों में वक्त ख़राब ही नहीं करना। जो वक्त वो किताब पढ़ने में लगा सकती हैं या जो वक्त वो नमाज़ पढ़ने में लगा सकती हैं, वो क्यूटिस जाके मेकअप करने में क्यों नहीं लगाए वो? हुँ? लोग तो वैसे ही बुद्धू बन जाते हैं जो वो सिर्फ बिस्मिल्लाह, इंशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह कहती हैं, है ना? तो ये बात तो ऑब्वियस है कि मैडम को प्रेगनेंसी की इतनी इंपॉर्टेंस नहीं है जितना कि अटेंशन की, शोएब से भी और बुद्धू फॉलोअर्स से भी। नेहा फैज़ी के इतना बताने के बावजूद भी मैडम फिर से बनाने पहुंच गई व्लॉग लेस के। याद है वो का लोखंड वाला गई थी या कहाँ गई थी लेसेस लेने, तो लेसेस दिखा रही थी। ये उनकी बेशर्मी है। वो पता क्यों ये दिखाना चाहती हैं कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता मुझे, नेहा फैज़ी और आशी और जितने सारे लोग ब्लॉग्स बना रहे हैं ना उनके बारे में कोई फ़र्क नहीं पड़ता मुझे, मैं तो वही क्रिंज फैलाऊंगी, रोक सको तो रोक लो। मैडम आप फैलाएं क्रिंज, फैलाएं, हम भी ले आएंगे नए नए ब्लॉग्स। हाँ तो मैडम ये आपकी जो क्रेविंग होगी ना प्रेगनेंसी की, वो प्रेगनेंसी की क्रेविंग नहीं होगी, वो आपका ड्रामा होगा और आपने उसको कैश करना है। एक तो शोएब के साथ में और भोले भाले जो आपके फॉलोवर्स हैं उनकी हमदर्दी लेनी है। तो ये क्रेविंग तो हमेशा ही चलनी है आपकी, baby होने के बाद भी, baby होने से पहले से चल रही है, नया कुछ भी नहीं है, सब पुराना है। नया माल निकाले मैडम, पुराना माल नहीं चलेगा अब। और एक और बात मैडम, ये आपको जो पेन्स, दर्द, कमज़ोरी, लो फीलिंग होना, लो एनर्जी होना, ये सब आपके फेक ड्रामेज हैं, हमको पता है, ताकि आपके जनाब आपके पीछे भागे, घर के लोग पैम्परिंग करें आपको अरे क्या खाना है, क्या खाना है, प्रेग्नेंट है, प्रेग्नेंट है, ओ इसको उठा के घूमो, चल क्यों रही है ये, इसको तो ज़मीन से उठा लो, इसके पाँव में पहिए लगवा दो, क्योंकि इसको तो चलना भी नहीं चाहिए, कॉम्प्लिकेटेड प्रेगनेंसी है ना। तो ये सब नखरे जो आपके हैं ना, सारे नखरे हमें पता है मैडम, पर हम किसी को नहीं बताएंगे, I promise, हम नहीं बताएंगे किसी को कि आप ड्रामे कर रहे हैं, सिवाय पलंग तोड़ने के करती क्या मैडम आप। तो ये जो भी हथकंडे हैं ना मैडम के, ये सिर्फ उनके बुद्धू फॉलोअर्स पे चलते हैं, लेकिन यहाँ पर आकर जो फॉलोअर्स हमें प्रीच करने लगेंगे ना, तो सोच ले वो हमारे पास एक एंटी बुद्धू एंटी जाहिल स्प्रे है जो हम आपके आते ही कर देंगे, ठीक है ना। और आप सब भी जब भी कभी हमारे व्लॉग्स के नीचे इन उल्लुओं के मैसेजेस देखें ना, तो स्प्रे कर दें फटाफट, ओके। जब तक मैं आऊँ उससे पहले आप स्प्रे करके भगा दें इन लोगों को, क्योंकि इनको भी पता लगना चाहिए कि लोग जाग रहे हैं। दीपिका और शोएब ये बहुत ही फेक लोग हैं, इनमें सेल्फ रिस्पेक्ट नाम की कोई चीज़ नहीं है। ये पैसों के लिए कुछ भी कर सकते हैं, कितनी बेशर्मी इख्तियार कर सकते हैं, क्योंकि इन्होंने आज तक एक बार भी ये बात एक्सेप्ट नहीं करी है कि लोग इनको धिक्कार रहे हैं, इनकी हरकतों पे थू थू हो रही है, लेकिन ये कभी भी एक्नॉलेज नहीं करेंगे, उल्टा क्रिंज लेवल और बढ़ा देंगे, सोचेंगे कि जल्दी से वो अपने फॉलोअर्स, अपने क्रिंजी फॉलोअर्स बढ़ा लें और हमारे पीछे लगा दें, तो बस हम खुद ही बात करना बंद कर देंगे उनके बारे में। लेकिन ये नहीं चलेगा, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि हमने सच का कवच पहन रखा है, इस पे ऐसी चीज़ों का कोई असर नहीं होता। और तो और मुझे ये भी लगता है कि इन्होंने अपने लोग रख रखे हैं उनके व्लॉग्स के नीचे माशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह कमेंट करने के लिए, क्योंकि जो भी लोग समझदार होंगे वो कभी इन लोगों के पीछे अपना वक्त बर्बाद नहीं करेंगे। आपका क्या ख्याल है? तो ये व्लॉग मैं इतना लंबा नहीं खींचूंगी, जल्दी से पोस्ट कर दूंगी इसको मैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि दीपिका की जो प्रेगनेंसी है वो नॉर्मल प्रेगनेंसी इसलिए नहीं है क्योंकि वो पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम से ग्रसित है, और वो इसलिए क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ओवर ईटिंग करती है। पीसीओएस क्या है, पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम क्या है, और उसमें आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन से या फिर इंट्रोवर्ट फर्टिलाइजेशन यानी कि टेस्ट ट्यूब baby से प्रेगनेंसी हो सकती है। क्लोमिड एक मेडिसिन है फर्टिलिटी की, जिससे कि ट्विन्स और ट्रिपलेट्स भी हो सकते हैं। हम्म, तो दीपिका की जो कहानी चल रही है ना, उसके बारे में मैं ये डिस्कस एक अलग ब्लॉग में करूंगी, जो कि मैंने कहा है कि मैं मदर्स के लिए, मदर्स टू बी के लिए, जो फर्टिलिटी प्रॉब्लम से जूझ रही हैं उन मदर्स के लिए, जो पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम है जो दीपिका बताती है कि उसको है। और ये जाहिर सी बात है कि अगर आप ओवर ईट करोगे, सारा दिन बिस्तर पर लेटे रहोगे, तो लेडीज़ को पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम हो जाता है, और अगर ऐसा ही चलता रहा तो प्रेगनेंसी की प्रॉब्लम हो जाती है। तो क्या आप चाहेंगे कि मैं पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम और दीपिका की जो फर्टिलिटी की जो कहानी और राज है ना, उसके बारे में बताऊं?
तो मैं एक अलग से व्लॉग बनाऊंगी क्योंकि काफ़ी लंबा हो जाएगा। जो भी बात बतानी होती है वो डिटेल में बतानी होती है ना, तो ये तो ऐसी बात नहीं है कि मैं आपको झटपट बता दूं। तो दीपिका की जो प्रेगनेंसी और ये ट्विंस के जो अटकलें लगाई जा रही है ना, तो हाँ हो सकते हैं ट्विंस, लेकिन ट्विंस होने के बावजूद भी चौथे महीने में इतना स्टमक देखने का कोई रीज़न नहीं है, अनलेस you have a पथरी और समथिंग लाइक that. क्या राज है कि इसके ट्विंस होने की अटकलें लगाई जा रही हैं? वो यही वजह है कि उसको पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम है, तो उसने या तो ये I V F test tube baby करवाया होगा जिसकी वजह से ट्विंस और ट्रिपलेट हो जाते हैं। तो मैं आपको डिटेल में दूसरे ब्लॉग में बताऊंगी, ठीक है? तो आप प्लीज़ सब्र कर लीजिए, <laughs> मुझे बताइए कि चाहते हैं आप मैं वो ब्लॉग बनाऊं। तो आज का ब्लॉग मैं यहीं ख़त्म करती हूँ ताकि जल्दी से जल्दी पोस्ट कर दूँ और आपके डांट ना खानी पड़े आप सबकी। आके शिकायत करते हैं ऐसे बुद्धू बुद्धू बच्चे, प्यारे प्यारे बच्चे आके शिकायत करते हैं मुझसे। सब्र कर लिया करो, क्योंकि दरअसल मेरी भी गलती है कि मैंने कहा था कि मैं आज व्लॉग पोस्ट करूँगी, लेकिन नहीं कर पाई कई वजहों से। लेकिन आप समझ सकते हैं, मुझे लगता है क्योंकि एक single mother विदेश में होने के नाते काफ़ी जिम्मेदारियां होती हैं, तो उस वजह से कभी व्लॉग में लेट हो जाती हूँ। लेकिन मेरी कोशिश जारी है और मैं कोशिश कर रही हूँ कि जल्दी जल्दी व्लॉग बनाऊँ। तो जाने से पहले मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि मेरे नेक्स्ट व्लॉग का इंतज़ार कीजिए, उसके बीच में हो सका अगर आप दीपिका की परफेक्शन वाली कुकिंग से बोर हो गए हैं तो मेरे साथ आके कुक कीजिए, एक सिंपल सी रेसिपी, कोई नखरा नहीं।
तो अब मैं ये ब्लॉग यहीं ख़त्म करती हूँ। तो जल्दी ही मिलूंगी मैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। Promise to cover this last two vlogs cringe of Ibrahim's, ठीक है? तब तक रखिए आप अपना ख्याल और एक दूसरे का भी। Be honest with yourself and with people around you, the best way to live. तो आती हूँ मैं फिर, तब तक रखें अपना ख्याल और एक दूजे का भी। Jeeye aur jeene dein.